तो चलिए आगे बढ़ते हैं हमारे आज के दिन के इस पहले वीडियो की तरफ। तो देखिए सैटरडे और संडे मॉर्निंग के जो वीडियोस होते हैं थोड़े कंपेयर टू अदर वीडियोस में अलग बनाता हूँ, क्योंकि इनमें मतलब सैटरडे का जो आज का ही हमारा वीडियो है इसमें हम ऐसे स्टॉक को कवर करते हैं जिनका पिछला 10 साल का CAGR लगभग 40% या उसके ऊपर का हो, और सिर्फ CAGR नहीं उसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हम यहाँ पर फॉलो करते हैं जिसमें ऑब्वियस सी बात है कंपनी का बिजनेस और उस बिजनेस की भविष्य की ग्रोथ बहुत ही अच्छी है, तो ही उन स्टॉक को मैं इस लिस्ट में रखता हूँ। उसके अलावा टेक्निकली फंडामेंटली ये स्टॉक काफ़ी बढ़िया हमको नजर आते हैं। उसके अलावा प्रॉफिट ग्रोइंग कंपनियां ये सारी आपको नजर आएगी, मतलब इन कंपनी का जो प्रॉफिट है वो लगातार काफ़ी बढ़िया तरीके से ग्रो हो रहा है और आगे भी होने के पूरे पूरे चांसेस है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो आप मैं हम सब इस मार्केट में आए अर्न करने के लिए, कंसिस्टेंट रिटर्न्स ये इन सारे स्टॉक में लगातार हमको देखने को मिल रहे हैं। तो ये सारे फैक्टर्स काफ़ी बढ़िया है, काफ़ी पॉजिटिव है। इन वजह से यहाँ पर हम टोटल 3 शेयर्स को आज देखने वाले हैं। कभी-कभी हम 12 शेयर्स भी देखते हैं, कभी-कभी हम 5 शेयर्स भी देखते हैं, कभी 8 शेयर्स भी देखते हैं, लेकिन आज के दिन हम सिर्फ 3 शेयर देखेंगे जिनका ओवरऑल ये सारा का सारा पॉइंट आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों इस लिस्ट में जो सबसे पहला स्टॉक है वो है दोस्तों कमोडिटी केमिकल इंडस्ट्री का दीपक नाइट्रेट लिमिटेड। हालांकि पिछले दो सैटरडे से लगातार इस स्टॉक को मैं वैसे भी आपके सामने कवर कर ही रहा हूँ और अभी भी स्टॉक देखिए 2800 और 2900 के आसपास ही ट्रेड करता हुआ आपको नजर आ रहा है, जो मेरे हिसाब से एक काफ़ी बढ़िया अपॉर्चुनिटी भी आपको दे रहा है, क्योंकि स्टॉक एक मल्टी ईयर लेवल की ब्रेकआउट की तैयारी कर रहा है, जो मैंने पहले भी आपके साथ डिस्कस की थी। अभी फिर से एकदम शॉर्ट में मैं आपको बता दूंगा। अगर मैं बात करूँ इसके कल के दिन की, 11 अक्टूबर कल की तारीख थी। अभी देखिए सैटरडे संडे मार्केट क्लोज होता है तो ये तारीख अपडेट होती नहीं है, अभी डायरेक्टली सोमवार को तारीख अपडेट हो जाएगी, क्योंकि लास्ट वीक में कुछ लोगों को कंफ्यूजन हुआ था। आई थिंक उन्होंने पहली बार देखा होगा वीडियो, इनको पता नहीं होगा। तो बता दूं 11 अक्टूबर का जो तारीख है वो फ्राइडे का होता है और सैटरडे संडे मार्केट बंद होने की वजह से जो भी डेट अभी आपको स्क्रीन के ऊपर देखने को मिलेगी वो सीधा मंडे को ही अपडेट होगी, ये पता बस ध्यान रखें। 2822 के आसपास की क्लोजिंग है, 2% की तेजी इस स्टॉक में आपको कल के दिन देखने को मिल चुकी है। तो टेक्निकल पैरामीटर पे सबसे पहले बात करूँ तो देखिए मैं बहुत समय से आपको एक ही बात बोल रहा हूँ, इस स्टॉक में बिल्कुल भी आपको डरना नहीं है, घबराना नहीं है, क्योंकि स्टॉक ने एक सॉलिड बॉटम 1700-1800 के बीच में बना कर रखा है और वहां से पिछले 2-3 साल में साइडवेज पैटर्न के साथ एक बहुत ही बड़ा राउंडिंग बॉटम भी दोस्तों इसने बना दिया है। हालांकि राउंडिंग बॉटम जब टॉप पे बनता है उसको इतना पॉजिटिव तो नहीं मानते, लेकिन जब भी इसका एक ब्रेकआउट होता है तो स्टॉक में वहां से एक मोमेंटम तो आता ही आता है। लेकिन यहाँ पर देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, इसका मोमेंटम यहाँ पर बन रहा नहीं है। लेवल कितने का था, लेवल दोस्तों 2900 रुपए के आसपास का था। यहाँ पर आप देख सकते हो 5 साल का पैटर्न मैं आपको दिखाता हूँ, तो आप देख सकते हो यहाँ पर 2900 रुपए के आसपास का ये जोन था, इसके ऊपर गया भी था लेकिन टिक नहीं पाया, फिर से एक फेक ब्रेकआउट देके स्टॉक नीचे की तरफ आया, लेकिन फिर भी अभी भी ये पैटर्न एक्टिव है, इस बात को आप ध्यान में रखें। ये पर्टिकुलरली एक राउंडिंग बॉटम बन गया, इसका थोड़ा फेलियर आ गया, लेकिन यहाँ से एक और बन जाता है तो ये कप एंड हैंडल का पैटर्न में भी कन्वर्ट हो जाएगा। और सबसे बड़ी बात, ये मल्टी ईयर का राउंडिंग बॉटम है या फिर कप एंड हैंडल का पैटर्न अभी बन रहा है, तो ये बहुत ही अच्छा और एक पॉजिटिव पैटर्न है, इस बात को भी यहाँ पर हमको ध्यान में रखना होगा। लेकिन ये एक्चुअली काम कब करेगा, जब 2900 के ऊपर जाकर दीपक नाइट्रेट का स्टॉक कुछ वीक के लिए बहुत समय तक इस लेवल के ऊपर सस्टेन करने का स्टार्ट करेगा। तो आप भी इसके ऊपर फोकस करके रखें कि 2900 के ऊपर टिकने के बाद इसमें बड़े वॉल्यूम की तेज़ी आना पूरी तरीके से संभव है। अब देखिए, कंपनी कोई मामूली कंपनी है तो नहीं, ये तो आप सबको पता है। कंपनी का ग्लोबल रीच भी काफ़ी ज़बरदस्त है। पैंतालीस से भी ज़्यादा कंट्रीज में इस कंपनी का प्रेजेंस है, जो अलग अलग छः कॉन्टिनेंट्स में आपको नजर आएगी। सौ से भी ज़्यादा इस कंपनी के केमिकल के प्रोडक्ट्स आपको देखने को मिलेंगे और पंद्रह सौ से भी ज़्यादा इस कंपनी के कस्टमर्स भी आपको देखने को मिलेंगे वर्ल्ड वाइड। तो डेफिनेटली कंपनी का रीच है वो काफ़ी बढ़िया है। कंपनी के प्रोडक्ट पोर्टफोलियो की बात करें, अलग अलग टाइप के basic chemicals, fine speciality chemical, performance products की बात करें, फेनोलेक्स की बात करें, ये सब कुछ इस कंपनी के अंडर में आपको नजर आएगा। क्लाइंट लिस्ट, कस्टमर लिस्ट भी आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो, इनकी इतनी ज़बरदस्त है। कंपनी के अलग अलग applications, pharma, agro, resin, personal care, petrochemicals, ये सब कुछ भी यहाँ पर आपको नजर आ रहा है। मतलब देखिए, बिजनेस में तो कोई डाउट ही नहीं है, ये तो हम सबको यहाँ पर एक्सेप्ट करना पड़ेगा। अब दोस्तों यहाँ पर सबसे बड़ी बात यह है कि केमिकल इंडस्ट्री का प्लेयर है और पिछले दो तीन साल से केमिकल इंडस्ट्री को काफ़ी तगड़ा स्लो डाउन का इम्पैक्ट झेलना पड़ रहा है और अभी भी हो सकता है अगले एक दो साल इतने अच्छे इस इंडस्ट्री के ना चले, लेकिन फिर भी इस कंपनी का लॉन्ग टर्म का ग्रोथ अभी भी काफ़ी बढ़िया आपको नजर आएगा। फिफ्टी करोड़ के आसपास का प्रॉफिट था कंपनी का दो हज़ार पंद्रह में और देखते देखते आप देख सकते हो दो हज़ार बाईस तक एक हज़ार सड़सठ करोड़ के आसपास का इनका प्रॉफिट हुआ था। दो हज़ार पंद्रह से लेके दो हज़ार बाईस तक बीच में कहीं भी स्लो डाउन नहीं था, डिमांड ज़बरदस्त थी। और आप देख सकते हो जब केमिकल इंडस्ट्री की डिमांड ज़बरदस्त होती है किस टाइप का प्रॉफिट ये कंपनियां जनरेट करती है। और इतने सारे साल, लगभग आठ दस साल अच्छा डिमांड चलने के बाद बीच में दो तीन साल स्लो डाउन का आना एक नॉर्मल चीज़ होती है, सेक्टर का रोटेशन होते रहता है, वही अब ये हो रहा है। तो यहाँ पर पैनिक नहीं होना है। लेकिन यहाँ पर अच्छी बात क्या है, कंपनी लॉस में नहीं है, कंपनी का प्रॉफिट ज़रूर कम हुआ था पिछले दो साल में, लेकिन फिर भी कंपनी प्रॉफिटेबल है। और एक अच्छी बात अभी ये भी देखने को मिलेगी, एक इंडिकेशन ये भी मिल रहा है कि अगले साल कंपनी का प्रॉफिट फिर से ऊपर की तरफ जाता हुआ नजर आए। मतलब क्या स्लो डाउन खत्म होने को आ रहा है? तो इसका आंसर कहीं ना कहीं इंडिकेशन में छुपा हुआ है कि शायद स्लो डाउन खत्म हो सकता है, क्योंकि प्रीवियस टू ईयर के कंपेयर में अभी कंपनी का जो अगले साल का प्रॉफिट आएगा ईयर ऑन ईयर बेसिस पे मार्च के बाद, वो कहीं ना कहीं एक compare to other two years, previous two years ऊपर की तरफ जा सकता है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें, प्रमोटर के पास फिफ्टी परसेंट के करीब का स्टेक है, एफ एस के पास आप देख सकते हो सात परसेंट के करीब का स्टेक है, डी एस के पास ट्वेंटी वन परसेंट का स्टेक है। तो यहाँ पर डी एस का होल्डिंग तो पिछले दो साल में बढ़ रहा है और पब्लिक होल्डिंग अभी ट्वेंटी थ्री परसेंट के करीब देखने को मिल रहा है। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न तो डेफिनेटली काफ़ी प्रॉमिसिंग, काफ़ी बढ़िया नजर आ रहा है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरे स्टॉक की तरफ। दूसरा स्टॉक है दोस्तों सोलर सेक्टर का या ग्रीन एनर्जी कैटेगरी का आप बोल सकते हो, वारी रिन्यूएबल टेक्नोलॉजी लिमिटेड। ये स्टॉक देखिए बीच में चौदह सौ पंद्रह सौ के आसपास भी चला गया था और मैंने क्लियरली कहा था ओवर वैल्यू स्टॉक ये नजर आएगा बिकॉज इसने काफ़ी कम टाइम में एक बहुत बड़ा वर्टिकल मोमेंटम दिया है। लेकिन स्टॉक दो सौ दिन का मूविंग एवरेज के भी नीचे आ चुका है। स्टॉक कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा ओवरसोल्ड टेरिटरी में भी आ चुका है एक पर्टिकुलरली बड़ी रैली करने के बाद। और कोई भी वर्टिकल स्टॉक में जब चालीस से लेकर साठ परसेंट का करेक्शन आता है या मोर देन थर्टी परसेंट का करेक्शन आता है तो एकदम सिंपल सी भाषा मार्केट की यही होती है कि वो एंट्री करने का मौका है, भले ही वहाँ से फिर स्टॉक में और भी बड़ी गिरावट क्यों ना हो। तो यही बात मैंने आपको समझा कर रखी थी और वहाँ से स्टॉक में एक बहुत ही बड़ा बाउंस भी आया था।
2000 के पास भी गया था, वहाँ से फिर से एक प्रॉफिट टेकिंग आके अभी स्टॉक 1755 के आसपास चल रहा है। फिलहाल बात करें अभी की पाँच परसेंट का अपर सर्किट स्टॉक में नजर आएगा, लेकिन बात वही है, बीच में इतना वन वे बहुत बड़ा जो डेंजरस मूव स्टॉक में आया था वर्टिकल रैली का, तीन हज़ार रुपये तक चला गया था, उसके बाद गिर गिर के पंद्रह सौ के नीचे भी आ गया था, तो एडजस्टमेंट तो काफ़ी बढ़िया हो चुका है। इट मीन्स क्या, इट मीन्स अभी कोई भी गिरावट इस स्टॉक में जो हमको देखने को मिलेगी उस गिरावट से डरना नहीं है, उस गिरावट का जितना हो सकता है उतना फायदा उठाना है। क्यों? क्योंकि नीचे की तरफ यहाँ पर स्टॉक ने काफ़ी स्ट्रॉन्ग अपना बॉटम बना कर रखा है और ऊपर की तरफ दो हज़ार पचास रुपये के आसपास का अभी इसका एक रेजिस्टेंस है। तो बहुत डेंजरस फॉल के बाद स्टॉक अभी अपना एक नया बेस बना रहा है और इस बेस में एक बात अभी ये भी आपको नजर आएगी, हो सकता है स्टॉक अभी अपना सपोर्ट लेवल ऊपर की तरफ भी शिफ्ट कर रहा हो। तो अगर इस लेवल के नीचे अगले कुछ महीनों में स्टॉक नहीं आया तो आप मान के चलो स्टॉक में यहाँ से भी फिर से बड़ी तेजी आने की शुरुआत हो जाएगी। लेवल कितने का है, सोलह सौ और सत्रह सौ के बीच में, और नीचे की तरफ सबसे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट कितना है, तेरह सौ साठ रुपये के आसपास। और देखिए यहाँ से स्टॉक ने एक बहुत बड़ा बाउंस बैक कर दिया है और स्टॉक पहले ही काफ़ी अच्छा खासा भाग चुका है। तो ये बात याद रखना, अगले दो तीन साल तक इस स्टॉक से बहुत ज़्यादा बड़ी उम्मीद मत रखना। हो सकता है स्टॉक अगले दो तीन साल में फिर से तीन हज़ार चार हज़ार के आसपास चला जाए, लेकिन बहुत बड़े मल्टीबैगर रिटर्न्स की उम्मीद अगले दो तीन साल स्टॉक से बिल्कुल भी रखनी नहीं चाहिए, बिकॉज ये बहुत बड़ा मोमेंटम पिछले दो तीन साल में हमको करके दे चुका है। अब देखिए सोलर का भविष्य कैसा है ये आप में से हर एक को पता है। अब इस कंपनी का ओवरऑल बिजनेस की बात करें, बिजनेस के ऊपर भी आऊँगा, लेकिन कंपनी जो भी अपने प्रोडक्ट्स अपने बनाती है बीस से भी ज़्यादा कंट्री में सप्लाई करता है। उसके अलावा कंपनी का मैन्युफैक्चरिंग भी काफ़ी तगड़ा आपको नजर आएगा और ओवरऑल इनका यूएस में भी मैन्युफैक्चरिंग देखने को मिलेगा। तो इस कंपनी को हल्के में क्यों नहीं लेना चाहिए, आई थिंक ये बात तो अब तक यहाँ पे आपको समझ में आ चुकी होगी। अभी कंपनी का जो अलग अलग एनर्जी सोल्यूशन है उसमें देखिए कंपनी क्या क्या करती है। ग्राउंड माउंटेड जो सोलर पैनल्स होते हैं उसके ऊपर भी काम करती है, मतलब ज़मीन के ऊपर जो सोलर पैनल्स बनाने का काम, बनाने का काम मतलब उनको फिट करने का काम, उनका मेंटेनेंस करने का काम, वो सारी जो चीज़ें होती हैं वो भी इस कंपनी के द्वारा होती है। उसके अलावा रूफटॉप, रूफटॉप का मतलब सिर्फ और सिर्फ घर पे नहीं होता, अलग अलग इंडस्ट्री, ब्रिजेस की बात करें, स्टेडियम्स की बात करें या कोई स्पेसिफिक एरिया की बात करें, जो एक बिल्डिंग है उसके ऊपर अगर सोलर पैनल को यहाँ पर फिट करना है, उनको उसका एक सर्विस प्रोवाइड करना है, तो ये भी कंपनी काम करती है। फ्लोटिंग सोलर पैनल के बिजनेस में भी कंपनी आपको नजर आएगी, मतलब तालाब की बात करें, नदी की बात करें, समंदर की बात करें, इन शॉर्ट पानी के ऊपर जो फ्लोट होता है सोलर, अगर मैं उसकी बात करूँ उस एरिया में भी इस कंपनी का एक काफ़ी बढ़िया प्रेजेंस है। और ऑब्वियस सी बात है ये सब करेगी तो उसका मेंटेनेंस का भी काम होता है, वो भी इस कंपनी के द्वारा होता हुआ नजर आता है। तो देखिए इसमें कोई डाउट नहीं कि कंपनी के बिजनेस में दम है, कंपनी के बिजनेस में उल्टा सॉलिड दम है जो यहाँ से भी काफ़ी बड़े लेवल पे ग्रो सकता है। प्रॉब्लम बस वैल्यूएशन का है जो एडजस्ट होने में यहाँ से भी अगले दो तीन साल जा सकते हैं। तो यहाँ पर ये बातें बस आपको ध्यान में रखनी है। कंपनी का दो हज़ार उन्नीस से लेकर अब तक का मोमेंटम काफ़ी इंटरेस्टिंग है, क्योंकि पहले तीन साल कंपनी को लॉस था दो, तीन और दो करोड़ का, लेकिन दो से नौ करोड़ पचपन करोड़ और वन फोर्टी करोड़ का प्रॉफिट, यानी लगातार तीन साल प्रॉफिट है और प्रॉफिट ऊपर की तरफ जा रहा है। ये बात यहाँ पर हमको नोट करनी है और अगले साल भी इनका प्रॉफिट यहाँ से ऊपर की तरफ ही जा सकता है, ऐसा इंडिकेशन है। मतलब यहाँ पर कोई बहुत टेंशन वाली बात, स्लो डाउन की बात बिल्कुल भी अब तक तो नजर नहीं आ रही। बस इनका प्रॉफिट काफ़ी कम टाइम में काफ़ी बड़ा मोमेंटम कर चुका है, तो कंपनी प्रॉफिट मेंटेन करने में कामयाब हो पाती है या नहीं होती है, या प्रॉफिट ग्रो करती है ये या नहीं करती है, ये अगले दो तीन साल में क्लियर हो जाएगा, क्योंकि उसका भी इंपैक्ट स्टॉक में आता हुआ हमको नजर आ सकता है। प्रमोटर के पास 75% का स्टेक है, पब्लिक के पास लगभग 25% का स्टेक है, एफएस के पास 0.83% का स्टेक और डीएस के पास 0.01% का स्टेक है। एफएस के पास तो पहले कोई भी स्टेक नहीं था, अभी एफएस के पास 0.83 का तो एटलीस्ट स्टेक नजर आ रहा है, लेकिन फिर भी कोई बहुत बड़ा स्टेक यहाँ पर बिल्कुल भी नजर नहीं आ रहा है एफएस डीएस के पास। ये बात भी यहाँ पर आप ध्यान में रखें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट और आखिरी स्टॉक की तरफ। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट कि इस वीडियो को लाइक कर देना और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सअप फेसबुक के ऊपर शेयर भी कर देना। पहली बार चैनल पे आ चुके हो तो SBCRIBE भी कर देना और इनमें से किसी भी शेयर के बारे में आपको अपना कुछ व्यू शेयर करना है तो कमेंट सेक्शन आप सबके लिए ओपन है, आप चाहे तो कमेंट कर सकते हो। और हमारा एक सेकंड यूट्यूब चैनल भी हमने कुछ वीक्स पहले ओपन किया है, अगर उसको भी आपने अब तक SBCRIBE नहीं किया है तो एक रिक्वेस्ट है कि वो चैनल भी आप SBCRIBE जरूर कर देना। हमारा सेकेंड यूट्यूब चैनल का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट में हमने लेके रखा है। आगे बढ़ते तीसरे और आखिरी स्टॉक की तरफ, जिसका नाम है दोस्तों ओलेक्ट्रा ग्रीनटेक लिमिटेड। ये भी एक बहुत ही तगड़ा प्लेयर आपको अभी देखने को मिलेगा, बहुत ज़्यादा ऊपर की तरफ जा चुका है ऐसा बहुत लोग को लग रहा है, लेकिन देखिए आपको थोड़ा टाइम देना पड़ेगा। इन्वेस्टमेंट एक स्लो प्रोसेस है, आठ दस साल का टाइम दोगे ऐसे स्टॉक यहाँ से भी काफ़ी बढ़िया परफॉर्म करके आपको दिखाने का ज़्यादा चांसेस नजर आते हैं। ग्यारह अक्टूबर की क्लोजिंग की बात करूँ, सात सत्रह सौ पैंतालीस के आसपास की है, चार परसेंट की तेज़ी इसमें आपको नजर आएगी। और इसमें भी अगर आप ध्यान से ऑब्जर्व करोगे, ये पहली बार ऐसा नहीं मांगा, यहाँ पर भी इसमें एक बहुत बड़ा वर्टिकल मोमेंटम आया था, फिर अगले तीन चार साल स्टॉक ने कुछ खास करके दिखाया नहीं था। यहाँ पर भी स्टॉक में एक बहुत बड़ी तेजी के बाद बहुत डेंजरस गिरावट भी आई थी, उसके बाद यहाँ पर भी बड़ी तेजी, फिर एक बड़ी गिरावट, यहाँ पर भी एक बड़ी तेजी के बाद गिरावट का झटका लगा था। और अभी रिसेंटली भी एक वर्टिकल रैली स्टॉक में जो आई थी उसके बाद भी गिरावट का झटका लगा है। तो इस स्टॉक में वर्टिकल रैली कई बार आई है और उस वर्टिकल रैली के बाद अगले कुछ समय तक स्टॉक काफ़ी अच्छा खासा नीचे की तरफ भी आया है। तो ये बातें भी यहाँ पर आपको समझ में आनी चाहिए। लेकिन ये स्टॉक भी हम लगातार अभी पिछले कुछ समय से कवर कर रहे हैं क्योंकि बॉटमिंग साइंस स्टॉक के पैटर्न्स के ऊपर नजर आ रहे हैं। तो देखिए लास्ट टाइम भी डिस्कशन हुआ था, यहाँ पर स्टॉक ने एक डबल बॉटम बनाया और उसके बाद अपना सपोर्ट लेवल हल्का सा ऊपर की तरफ शिफ्ट किया। तो स्टॉक ने पहला इंडिकेशन तो इधर ही दे दिया था डबल बॉटम बना के, उसके बाद एक स्ट्रॉन्ग इंडिकेशन इधर दे दिया कि स्टॉक यहाँ से और भी ऊपर जा सकता है। पहला जो ये रेजिस्टेंस था इसको इसने ब्रेक कर दिया था, टिक नहीं पाया था, नीचे आया लेकिन फेक ब्रेकडाउन देके फिर से ऊपर की तरफ चला गया। अभी ऊपर की तरफ ये जो इसका चैलेंज का लेवल है एग्जैक्टली इसी लेवल पे दोस्तों ये आके खड़ा है। मतलब अभी जो क्लोजिंग है सत्रह सौ पचास, ये इसका एक बहुत टफ रेजिस्टेंस है। तो एक बार ये सत्रह सौ पचास रुपये के ऊपर जाकर टिकना शुरू करेगा, इस स्टॉक में फिर से एक काफ़ी बड़ा मोमेंटम आ सकता है जो इस स्टॉक को कम से कम उन्नीस सौ रुपये लेकर जाने तक मदद करेगा। और एक बार उन्नीस सौ के ऊपर जाकर टिकना शुरू हो गया तो फिर से इसका जो ऑल टाइम हाई का लेवल है वहाँ पर स्टॉक अप्रोच करता हुआ हमको देखने को मिलना चाहिए।
अब बात करें इस कंपनी के भी बिजनेस के बारे में तो देखिए ओलेक्ट्रा ग्रीन टेक हमारे देश की एक ऐसी कंपनी है जो कहीं ना कहीं इसको पायनियर माना जाता है इस इंडस्ट्री का, स्पेशली इलेक्ट्रिकल बस मैन्युफैक्चरिंग और इंसुलेटर्स का हमारे देश में। और इस कंपनी का प्रेजेंस ऑब्वियस सी बात है इंडिया के साथ साथ बाहर भी काफ़ी तगड़ा आपको नजर आएगा। तो कंपनी का बिजनेस एकदम सिंपल सी बात है, जो इलेक्ट्रिकल बसेस होती है उस कैटेगरी में आपको नजर आएगा और इनका ब्रांड ही है और नाम वही है ओलेक्ट्रा ई बसेस करके आपको देखने को मिलेगा। और जो ओलेक्ट्रा इंसुलेटर्स है ये भी इनके पर्टिकुलरली बिजनेस के अंडर आपको नजर आएंगे। तो ये भी बहुत ही बढ़िया बिजनेस है जो लॉन्ग टर्म में काफ़ी अच्छा खासा ग्रो होता हुआ हमको यहाँ से भी देखने को मिल सकता है। तो हो सके तो इस पर्टिकुलर स्टॉक के ऊपर आप भी अपना एक ध्यान, अपना एक फोकस रखने की पूरी पूरी कोशिश करें। तो देखिए ये वाला स्टॉक तो हम पिछले पाँच साल से कई बार देखते आ रहे हैं और हर बार एक ही बात कहता हूँ, कंपनी अगर प्रॉफिटेबल है स्टॉक को इग्नोर मत करो। एक ब्रेकआउट का गेम है, एक ब्रेकआउट हो जाएगा, कंपनी को बड़े बड़े ऑर्डर इन बिटवीन मिलते रहेंगे, स्टॉक ऑटोमेटिकली उस रैली को चेस करेगा। और देखिए कहाँ से कहाँ ये स्टॉक आ चुका है। इसलिए अभी जिनको स्टॉक महंगा लग रहा है, ये स्टॉक महंगा सस्ता मार्केट में कुछ होता नहीं, जो भी है डिमांड और सप्लाई का गेम है। एक बार डिमांड बढ़ने लगी स्टॉक यहाँ से भी काफ़ी बड़ा मल्टीबैगर बन सकता है और पूरा पोटेंशियल इस इंडस्ट्री में, ये बात से आप बिल्कुल भी इनकार कर नहीं सकते। अभी कंपनी का प्रॉफिट का ग्रोथ जरा देखो, दो हज़ार तेरह दो हज़ार चौदह में कंपनी का प्रॉफिट था लगभग दो दो करोड़ के आसपास का, और वही दो करोड़ के आसपास प्रॉफिट करने वाली कंपनी ग्रो होते होते अभी 80 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट कर रही है और अगले साल इनका प्रॉफिट 85 करोड़ के आसपास जा सकता है, ऐसा इंडिकेशन है। मतलब प्रॉफिट में, ग्रोथ में कोई भी इशू नहीं है, इस बात को तो यहाँ पर समझ में आ जाना चाहिए। प्रमोटर के पास पचास परसेंट का स्टेक, एफ एस के पास आठ परसेंट के करीब का स्टेक, डी एस के पास ना के बराबर का स्टेक है और मुझे लगता है फ्यूचर में डीएस का स्टेक भी काफ़ी अच्छा खासा हो जाएगा और पब्लिक होल्डिंग अराउंड 42% के करीब देखने को मिल रही है। तो तीनों कंपनियां टेक्निकली फंडामेंटली मजबूत है, बिजनेस में दम है और बिजनेस ऐसा है जो यहाँ से भी फ्यूचर में काफ़ी अच्छा खासा ग्रो हो सकता है। प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम अभी के टाइम में इनका वैल्यूएशन भी आपको नजर आना चाहिए, प्लस मार्केट कंडीशन भी थोड़ी बहुत क्रिटिकल है। मतलब मार्केट में अभी अभी एक अच्छा खासा गिरावट आने के बाद पिछले एक वीक से मार्केट अपना एक साइडवेज पैटर्न बनाने का ट्राई कर रहा है। तो अगले कुछ महीने में मार्केट में यहाँ से अगर और आठ या दस परसेंट का फॉल अगर मान लो, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आएगा, अगर आ गया तो ऑब्वियस सी बात है बहुत सारे जो स्टॉक की पिटाई होनी है वो भी होकर रहेगी, जिनमें ये स्टॉक भी आपको नजर आ सकते हैं। तो यहाँ पर बस आपको मेंटली खराब चीज़ के लिए थोड़ा सा प्रिपेयर रहना पड़ेगा, क्योंकि ये स्टॉक ऑलरेडी काफ़ी अच्छा खासा पिटने के बाद एक सपोर्ट बनाकर ऊपर की तरफ जा रहा है, तो इनमें फिर से गिरावट आने का चांस काफ़ी कम है। लेकिन मेन सपोर्ट लेवल अगर टूटता है तो स्टॉक में सेलिंग बढ़ती ही बढ़ती है, इस बात को भी आप यहाँ पर नकार नहीं सकते। तो इसलिए कह रहा हूँ लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो, दिमाग में एक बात हमेशा याद रखना, long term investment is a slow process. तो धीरे धीरे सब कुछ मिलेगा, आगे बढ़ना पड़ेगा, होल्ड करना पड़ेगा, पेशेंस भी दिखाना पड़ेगा। इन चीज़ों को अगर समझते हो तो ही लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट का फोकस करो, वरना स्विंग ट्रेडिंग अगर आती है, पोजिशनल ट्रेडिंग अगर आती है, उसके ऊपर आप चाहिए तो ध्यान दे सकते हो। तो दोस्तों इन्हीं शेयर्स के बारे में इस वीडियो के माध्यम से डिस्कशन करना था। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों शेयर करें। पहली बार चैनल पे आ चुके हो तो SUBSCRIBE भी कर देना और कोई भी स्टॉक में निवेश करने से पहले खुद की स्टडी रिसर्च जरूर करें, Financial Advisor की सलाह जरूर ले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।